अगर आप Android अप्लिकेशन बनाना सिखना चाते हैं अपने Android फॉन से तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल वाले बेल वाले आइकन को जरूद प्रेस करें ताकि जब मैं वीडियो अप्रोट करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें अगर आपके लिए फैनली ये वीडियो ले करके आये हूं तो इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर करते हैं और शेयर करना ना भूलें गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाश्ट में सेयर करना ना भूलें गाइस और अगर आपने सस्क्राइब नहीं किया तो नीचे वाले रेट कलर के बटन पर किलिक करके मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लें अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं यह अप्लिकेशन यहाँ पर बनाया गया है गाइस तो So पे किलिक करेंगे गाइस, तो यहां पे देख सकते हैं इस तरह के इस टाइप के अगर आपका Error So होता है अगर आप Sketchware में Application बढाते हैं और अगर आपका इस टाइप का Error So होता है तो आप कैसे Fix कर सकते हैं मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि यहाँ पर बहुत सारे इसे कारण हो सकते हैं इस टाइप का Error का तो आपको fix करने के बहुत तरीके हैं गाइस लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक ही method बताने वाला हूँ और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि Navigation Drower के बारे में बताया था उसमें भी बताया था कि आप Error अगर आपका आता है नविगेशन ड्रवर अगर आप create करते हैं और अगर आपका Error आता है तो किस तरह से fix कर सकते हैं उसी वीडियो में मैंने बताया था guys तो अगर वीडियो आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के description में मैं लिंक देदूँगा आप चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं फिलाल आज हम बात करेंगे कि इस टाइप के अगर आपका Error आता है तो आप कैसे fix कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको Error को पहचानना पड़े जानना पड़ेगा कि किस टाइप का Error है तो यहाँ पर देख सकते हैं गोर से अगर आप देखेंगे यहाँ तो देख सकते हैं यहाँ पर chat activity में जो है मेरा Error found हो रहा है उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर setting activity में यहाँ पर error found हो रहा है तो यहाँ पर finally जो है कि चेट एक्टिविटी में जो 35 यहाँ पर 35 इरर जो यहाँ पर दिख रहा है 35 नमर पर यहाँ पर इरर जो है यहाँ पर 9 रिसोर्स कर रहा है यहाँ पर देख सकते हैं guys तो यह इरर जो है यहाँ पर मेरा यहाँ पर देख सकते हैं guys मतलब कि image view add किया गया है जो कि by default यहाँ पे delete हो गया है गया है अगर delete हो या किसी भी कारण से यहाँ पर bug आ गया हो तो delete हो सकता है गया है तो यहाँ पर delete हो गया है उसके कारण से यहाँ पर found नहीं बता रहा है जो कि यह image जो है यहाँ पर ACC करके यहाँ पर setting activity में और यहाँ प तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देते हैं यहाँ पर निचे में क्लिक करेंडियों है तो देख सकते हैं यहाँ पर ढना पर यहाँ रह एक्टिविटी है उसके बाद यहां पे अगर chat में आएंगे यहां पे देख सकते हैं तो यह setting में भी आपको यहां पे देख सकते हैं यहां पे यूज किया है गाई तो यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे यहां पे आपको simply क्या करना है fix करने के लिए आपको simply यहां पे जाना है उपर में right side में देख सकते हैं, आपको three dot देखने को मिलेगा, इस पर simply click करना और यहाँ पर तीसरा नमर पर आपको image का option आएगा तो image पर click करना है guys मैं आपको बता दूँ कि बहुत सारे problem हो सकते हैं, error आने का लेकिन मैं आपको इस error के बाद कर रहा हूँ या भी जो मैंने पीछे दिखाया था तो उस error को अगर आपको fix करना है तो इस तरह से कर सकते हैं तो आपको सबसे पहले error को पहचानना होगा कि किस type का error है, किस activity में आया है तभी आप fix कर पाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं, एक image ले लेता हूँ मैं कोई सा भी उपर में click करके यहाँ पर image ले लेता हूँ और यहाँ पर हम इस पर click करके यहाँ पर कोई सा भी image ले लेंगे, हम यहाँ ले लेंगे यह वाली image ले लेंगे और इसका name रख देंगे, यहाँ पर ACC यहाँ पर ACC रख देंगे और इसे add कर देंगे guys उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका यहाँ पर automatic जो है यहाँ पर image found हो गया ले लिया guys उसके बाद अगर chat activity में जाएंगे यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर setting में था थे अभी और यहाँ पर chat activity में अगर आप जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ भी एक image जो है मैंने अभी add किया automatic found हो गया अब यहाँ पर अगर आप यहाँ पर run करेंगे इस application को तो यहाँ पर easily आपका जो application है run हो जाएगे guys तो आपको जो भी error आएगा जो भी आपके अगर sketchware में application में आता है तो आपको सबसे पहले उसको पाचाना पड़ेगा तभी आप उस error को fix कर सकते हैं तो यह आपके लिए वीडियो बहुत ही important था guys अगर आप sketchware में application मनाते हैं और अगर आपका in future अगर इस तरह के इस type के error आता है तो आप इस तरह से fix कर सकते हैं तो I hope यह वीडियो आपके लिए useful रहा होगा guys यहाँ पर मैं आपको इसे run करके एक बार दिखा देता हूँ यहाँ पर फिर इस वीडियो को stop करेंगे guys तो इस वीडियो को like जरूर करें और share करना ना भूलेंगा इस क्यूंकि share करते हैं तभी मैं वीडियो जल्दी जल्दी लाता हूँ actually मैं आपको बता दू कि यह जो project था किसी और का था जो मैं उसका नाम नहीं लेना चाता हूँ तो मैं यहाँ पर उनका project करना है simply आपको activity पहचाना है और यहाँ पर क्या error है वो आपको find करना है उसके बाद आप easily fix कर सकते हैं कोई भी error को तो अगर आपका कोई भी error आता है तो आप telegram में मेरे join होके मुझे वहाँ से भी बता सकते हैं मैं वहाँ से भी fix कर सकता हूँ लेकिन मैं आपको बता दूँ कि हमेशा मैं आपका reply नहीं देता हूँ लेकिन जब मैं free होता हूँ तब मैं आपका reply देता हूँ तो अगर मैं reply अगर आपको नहीं दू तो आप मुझे छमा कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको run करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि यह किसी और का application है तो यहाँ पे देख सकते हैं बस आप इस तरह से error को fix कर सकते हैं तो I hope यह वीडियो आपके लिए यूज फूल रहा होगा तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में नए टुटोरिल के साथ और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो यहाँ पे इस project को एक बार delete कर देता हूँ आपके सामने ताकि यह किसी और का महनत है गाईस मैं क्यों यह project रखूँ इसलिए मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि इस project को delete कर दूँगा इस यहाँ पे तो आपके सामने यहाँ पे delete कर दे रहा हूँ यह थोड़ा internet connection on था इसलिए तो देख सकते हैं गाईस इस project को मैं यहाँ से delete कर देता हूँ तो यह delete हो चुका है गाईस तो चलिए मिलता है next video आपके साथ अब तक के लिए बाबाट टेटा है